आज सौ दे दो, कल दो सौ, फिर तीन सौ और एक दिन मना कर दो। सबके बुरे बन जाओ। क्यों करें हम किसी का भला?
मैं रोज़ सबके लिए खाना बनाती हूँ, सफाई करती हूँ। कभी कोई ये नहीं कहने वाला है कि गुड, तुमने बहुत अच्छा किया, और नहीं तो उसमें कमियाँ ही निकालते रहते हैं सब।
दोस्तों, हर कोई किसी न किसी को कुछ न कुछ तो दे रहा है। आपको भी देते होंगे, आपके लिए भी कुछ करते होंगे। बात यह है कि हमने जो दिया है वो तो हमें याद रहता है, पर जो हम लिए चले जाते हैं उसकी हमें याद नहीं रहती, बस मांग बढ़ती जाती है। कोई हमें वापस नहीं कर रहा, कोई बात नहीं, पर जो लोग हमारे लिए कुछ कर रहे हैं उनका शुक्रिया ज़रूर कहें। विश्वास करिए, ये बहुत ज़रूरी है। मैंने अपने जीवन में पाया है कि कोई भी काम करते हुए अगर मेरे मन में कृतज्ञता का भाव है, खुशी है, तो काम सरल हो जाता है। और अगर किसी के लिए बुरे विचार आ रहे हैं तो छोटे से छोटा काम भी पहाड़ हो जाता है। इंटरनेट नहीं चलता, बिजली चली जाती है, गैस ख़त्म, सड़क पर जाम, हर काम में रुकावट और गलतियाँ।
आज मेरे बच्चे ने मुझसे खिलौना मांगा, उदास होके मुंह बना के यह कहकर कि कितने दिनों से दिलाए नहीं, जबकि उसके पास पहले से ही बहुत सारे हैं। मैंने क्या कहा, यही ना कि बेटा जो खिलौने पहले से पड़े हैं क्या उनसे खेलते हो? कितने दिन खुश रहे उनको पाकर, और आज अगर एक और दिला दूं तो क्या भरोसा कि तुम खुश रहोगे और भला कितने दिन खेलोगे उसके साथ। देखो कितने सारे बच्चे बहुत गरीब हैं, उनके पास एक भी खिलौना नहीं। तुम्हारे पास तो बहुत सारे हैं, तुम्हें तो खुश होना चाहिए, और तुम हो कि रोते भी जाते हो और मांगते भी। कौन दिलाएगा ऐसे बच्चों को?
क्या यही स्थिति हम सबकी भी नहीं है? दो कमरे का मकान है तो तीन कमरे का चाहिए, छोटी गाड़ी है तो बड़ी गाड़ी चाहिए, पचास हज़ार मिलते हैं तो साठ हज़ार चाहिए। मैं खुश नहीं हूँ, जबकि ईश्वर ने मुझे बहुत कुछ दिया है। वो ईश्वर, वो परम पिता क्या सोच कर और दिलाएगा कि मैं और मांगूंगा और रोता भी रहूंगा। जो कुछ भी मुझे मिला है उसके लिए आज और अभी मुझे खुश होना चाहिए। ईश्वर पिता की ही तरह दयालु है, वो सबको दिलाता है और दिलाएगा भी। पर ये थैंक यू, ये कृतज्ञता उस ऊपर वाले के लिए मेरी तरफ से बहुत ज़रूरी है। ये इकलौती ऐसी चीज़ है जो मैं उसे वापस कर सकता हूँ। एक एक सांस जो मुझे जीवित रखती है, शरीर का एक एक अंग जो सही से काम कर रहा है, अन्न का एक एक दाना जो मुझे नसीब हुआ है, और वो सब कुछ जो मेरे पास है, मैं उसके लिए ऋणी हूँ और तहे दिल से शुक्रगुजार भी। मैं उस परम पिता परमेश्वर को धन्यवाद देता हूँ।
मैं सभी को धन्यवाद देता हूँ। मैं कृतज्ञ हूँ उनका जिन्होंने मुझे कुछ दिया है या जिन्हें मैं पसंद करता हूँ, और उनका भी जो मेरे रास्ते में विघ्न बाधाएं डालते हैं। मैं उनका कृतज्ञ इसलिए हूँ कि वो एक कठोर प्रशिक्षक की तरह मुझे जीवन की चुनौतियों के लिए तैयार करते हैं और कठिन परिस्थितियों में भी मुझे सहज और प्रसन्न बने रहने की प्रेरणा देते हैं। मेरा विश्वास है कि अगर ये धन्यवाद का भाव मेरे हर सांस के साथ आए और सभी के लिए आए तो शरीर की हर नस, हर नाड़ी खुल जाएगी और सारे दुख दूर हो जाएंगे। ये धन्यवाद शब्द किसी चमत्कार से कम नहीं है। इसे अपने जीवन में ज़रूर लाएं। मुझे सुनने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।